Hi Everyone मैं अंजनी कुमार दुबे आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्त आज के वीडियो में सिविल इंजीनियर्स के लिए एक बहुत बड़ी गुड नूज है कि सिविल इंजीनियर्स के लिए रिसर्च सेंटर में जॉब आई हुई है एक civil engineer post के लिए ऐसी जॉब आपको सायद कभी देखने को मिली हो बट अभी civil engineers के लिए research center में जॉब आ चुकी है सो इस वीडियो में इस जॉब से related full information आप से share करेंगे चलिए वीडियो इस्टार्ट करते हैं सो आप देख सकते हैं यह जॉब नेशनल इंसिट्यूट आफ टेक्निकल टीचर ट्रेनिंग एंड रिसर्च सेंटर में हैं ठीक है जॉब प्रोसेस की बात करें तो आप देख सकते हैं कि only interview होगा interview के लिए करने के बाद आपको यह job मिल जाएगी और qualification की बात करें तो आप देख सकते हैं कि civil engineer and electrical engineer यानि कि research center में civil engineer और electrical engineers के लिए job है qualification की बात करें तो आप देख सकते हैं कि degree in civil engineering and electrical engineering यानि कि यदि आप civil engineering या फिर electrical engineering में बी या फिर बीटेक हैं तो आप इस job को apply कर सकते हैं Second qualification की बात की जाए तो आप देख सकते हैं कि diploma in civil engineering यानि कि यदि आपका civil engineering या फिर electrical engineering में diploma है तो आप इस योग को apply कर सकते हो ठीक है और इसके साथ साथ आपके first 10 year का experience होना चाहिए तभी आप इस योग को apply कर सकते हो यदि आपके first 10 year का experience है तो आप ये job जरूर से जरूर apply कीज और interview place की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे interview का पूरा address दे रखा है और इस form को यदि आप download करना चाहते हैं तो description में link दे दिया गिया है आप वहाँ से जा कि इस form को पूरा डाउनलोड कर सकते हैं और इस form को एक बार पूरा पढ़ने के बाद ही आप इस job के लिए apply लाइक करें सुधोस्तास के लिए बस इतना ही next वीडियो में civil engineering से related latest job वीडियो के साथ आपसे फिर मुलागात होगी तब तक के लिए goodbye and take care